हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। कल था 16 जून और कल के दिन ही यूपीएससी सिविल सर्विसेज के प्रीलिम्स पेपर को कंडक्ट कराया गया और जैसे ही ये एग्जाम खत्म होते हैं वैसे ही अलग-अलग लोगों के अलग-अलग रिएक्शंस भी आते हैं। क्योंकि कल का एग्जाम मैंने भी दिया था, इसलिए इस वीडियो में मैं अपने एक्सपीरियंसेस और ऑब्जर्वेशंस को आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और ये मैं मान के चलता हूं कि जो ऑब्जर्वेशन या एक्सपीरियंसेस मेरे हैं आप उससे सहमत या असहमत दोनों हो सकते हैं। मुझे सेट बी मिला था और इस पूरे क्वेश्चन पेपर में किसी भी क्वेश्चन का जो आपको एग्जैक्टली ऑप्शंस दिखेंगे, मैंने अपने ओएमआर शीट में एग्जैक्टली उसी ऑप्शंस को मैंने मार्क भी किया था। एक बात मैं बहुत ही स्पष्ट कर दूं कि वैसे स्टूडेंट्स जिनके पास अब तक कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है प्रीलिम्स देने का, अगर उनको CSAT पास करना है तो उनको एग्जैक्टली उतना ही एफर्ट डालना है जितना एफर्ट वो जीएस Paper-1 में डालते हैं। और अगर कोई आपको ये कहता है कि CSAT बहुत ही ईजी पेपर है तो ये कंप्लीट तरीके से आपके साथ मिस इन्फॉर्मेशन को शेयर किया जा रहा, क्योंकि सेम क्वेश्चन पेपर को अगर आप बाहर निकल के देखते हैं तो उसको देखने का जो एक तौर तरीका होता है वो कंप्लीटली अलग होता है। लेकिन जब आप उसी क्वेश्चन पेपर को एग्जाम में देखते हैं, जब आपके पास लिमिटेड टाइम है, तो जो आसान क्वेश्चंस होते हैं वो भी काफी टफ लगते हैं और एक छोटा सा मिस्टेक आपको नेगेटिव मार्किंग दिला सकता है। जैसा कि हम सभी को पता है कि CSAT में तीन एरिया से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन हो गया। इन तीनों एरिया में जो एक मेरा ठीक ठाक से एरिया है वो है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, और मैं पर्सनली ये कोशिश करता हूं कि जितने भी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन हैं उसको मैं करूं। लेकिन इसका ये कहीं से मतलब नहीं है कि मैं मैथ्स के क्वेश्चंस को या मैं रीजनिंग के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट नहीं करता हूं। कहने का ये मतलब है कि भले आपका मैथ्स या रीजनिंग बहुत ही अच्छा है, लेकिन अगर आप सिर्फ उसी के भरोसे पे जाते हैं और ये उम्मीद करते हैं कि आपका जो एक्यूरेसी है वो ऑलमोस्ट 90 या उससे भी अधिक है, तो आप गलत सोचते हैं। क्योंकि जो क्वेश्चन का अरेंजमेंट किया जाता है वो रहता है इजी, मॉडरेट और हार्ड। अगर आपका प्रिपरेशन अच्छा है तो इजी क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कर लेंगे, कुछ हद तक आप मॉडरेट को भी कर लेंगे। लेकिन जहां तक बात रहा हार्ड क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का, तो एक तो इसमें आपके कैलकुलेशन काफी लंबे हो जाएंगे, इसका ये भी मतलब है कि आपका समय काफी निकल जाएगा। तो कहीं ना कहीं जब आप दोबारा घड़ी की तरफ देखेंगे तो आप उसे नर्वस फील करेंगे। तो इससे क्या हुआ कि जो भी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन या रीजनिंग के जो आसान सवाल होंगे उसको आप भूल जाएंगे। तो इन अ वे अगर मैं खुद का एक्सपीरियंस शेयर करूँ तो वो ये है कि आपको मैथ्स भी सफिशिएंट तरीके से आपको प्रिपरेशन करना है, रीजनिंग भी आपको प्रिपेयर करना है और आपको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन भी प्रिपेयर करना है। भले आपका मैथ्स बहुत ही अच्छा है, आप शुरू मैथ्स से कर सकते हैं, लेकिन ये सोचना कि आप रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन को टच ही नहीं करेंगे तो शायद ये बहुत ही बड़ा ब्लंडर हो सकता है। और जहां तक बात किया जाए रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का, तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन इस बार के काफी ज्यादा हम कह सकते हैं कि इन डेप्थ वाले आए थे। कहने का मतलब है कि अगर आपके पास न्यूज़पेपर पढ़ने का एक्सपीरियंस नहीं है तो हो सकता है कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आपको काफी कंफ्यूज करे और एग्जाम सिचुएशन में कौन से ऑप्शंस होने चाहिए, कौन से ऑप्शंस नहीं होने चाहिए, ये भी फैसला लेने में काफी वक्त लग जाए। अगर मैं खुद के बारे में बात करूं, यानी कि जो मेरा अप्रोच था CSAT को अटेम्प्ट करने का वो कुछ इस तरीके से था, क्योंकि मुझे ये मालूम था कि जो सबसे अधिक मार्क्स आने वाले हैं मेरे वो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन से ही आने वाले हैं। तो जैसे ही मुझे क्वेश्चन पेपर मिला था वैसे ही ऑलमोस्ट 50 से लेकर 55 मिनट तक मैंने सिर्फ और सिर्फ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन ही बनाया और जैसे ही मैंने रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को कंप्लीट किया वैसे ही मैं अपने ओएमआर शीट को मैंने फिल कर लिया। इसके बाद मैं तलाश में लग गया कि कौन सा मैथ्स के ईजी क्वेश्चंस हैं जिसको मैं एग्जाम सिचुएशन में कर सकता हूं और जहां से मुझे कॉन्फिडेंस बूस्ट अप हो सकता है। तो ये सब कुछ क्वेश्चंस थे जिसको कि मैंने एग्जाम सिचुएशन में किया था और कुछ ऐसे भी क्वेश्चंस थे जिसको कि मैं जब घर आके देखा तो मुझे खुद पे काफी अफसोस हुआ क्योंकि वो काफी एक सिली मिस्टेक था। जैसा कि आप सेट बी का ये क्वेश्चन नंबर 20 देख सकते हैं, जहां पे एग्जाम में मुझे लगा कि 1 metric ton is not equal to 1000 KG। अगर अभी मैं इस क्वेश्चन को देखूं तो मुझे खुद पे हंसी और अफसोस दोनों आता है। एक तो बहुत ही आसान मार्क्स मेरे हाथ से निकल गए और उसके बाद मुझे 0.83 का नेगेटिव मार्किंग भी मिल गया। तो I am sure कि ये जिस तरीके से गलती मैंने किया उस तरीके से ऑलमोस्ट सारे एस्पिरेंट्स के गलती होते हैं और वैसे लोग जो इसी क्वेश्चन को बाहर देखते हैं उनका जो देखने या उनका जो समझने का अप्रोच होता है वो कंप्लीटली अलग होता है। अगर आप इस टाइप का रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को एग्जाम सिचुएशन में पढ़ेंगे तो कम से कम आपको 2 से 3 बार तो पढ़ना ही पड़ेगा कि एग्जैक्टली राइटर कहना क्या चाहता है और उसके बाद आपको ऑप्शंस को तलाश करने पड़ेंगे। तो कहने का मतलब है कि जो भी आपका स्ट्रॉन्ग एरिया है वहां पे आप ये कोशिश कर सकते हैं कि आप वहां पे थोड़ा सा अधिक टाइम लगाएं, लेकिन साथ में जो वैसे एरियाज है जहां पे आपके कम पकड़ है वहां पे भी कुछ ऐसे क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे जो कि आपके थोड़े से कम एफर्ट लगाने पे आप उसको सही करने का जो चांसेस है वो काफी बढ़ जाएगा। जैसे अगर मैं स्पेसिफिकली क्वेश्चन नंबर 27 की बात करूं तो मुझे ऐसा लगा था क्वेश्चन को पढ़ने के बाद कि एग्जैक्टली जीरो के पहले कितने डिजिट हैं, तो मुझे लगा था एक डिजिट है, लेकिन जब मैंने अपने आंसर्स को मिलाने शुरू करे अलग अलग कोचिंग के साथ तो मुझे ये मालूम पड़ा कि वो डिजिट कौन सा है इसके बारे में क्वेश्चन में पूछा गया था। वैसे ही कुछ क्वेश्चन नंबर 25 के बारे में था, तो एग्जैक्टली आप एग्जाम सिचुएशन में किस वर्ड को किस तरीके से इंटरप्रेट करते हैं वो काफी मायने रखता है और उसके बाद आपके पास कितने समय बचे हुए हैं ये भी काफी बड़ा एक डिसाइडिंग फैक्टर होता है। और जो चीज मैंने ऑब्जर्व किया था वो ये था क्योंकि गर्मी काफी अधिक था तो इसलिए कहीं ना कहीं जो जबान था वो सूख रहा था, स्वेटिंग इतना ज्यादा हो गया था कि कहीं ना कहीं फटीग फील हो रहा था और जो दिमाग था वो सच में अपने 100% एफिशिएंसी पे काम नहीं कर रहा था। I am sure कि जो मैं फील कर रहा था वही मेरे क्लासरूम में और भी लोग थे वो भी फील कर रहे थे। और उसके बाद आप जैसे जैसे और पानी पीते हैं वैसे वैसे पसीने और भी बढ़ते हैं, तो कहीं ना कहीं वो सब सारे चीज आपके सोचने का जो शक्ति है उसको कहीं ना कहीं इम्पैक्ट करता है। अगर मैं बात करूं अपने रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पार्ट का तो मैं ये मान के चलता हूं कि जो मैंने अलग-अलग कोचिंग इंस्टीट्यूशन से अपने आंसर्स को मैच किया उसको मैच करने के बाद मेरा जो एक्यूरेसी आ रहा वो ऑलमोस्ट 85 से लेकर 90% आ रहा। लेकिन साथ में मैंने बहुत सारे मैथ्स के मैंने क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट किए थे, तो इन अ वे मैं इस कंक्लूजन पे पहुंचा हूं कि मेरे जो CSAT पेपर हैं वो क्लियर हो रहे हैं, लेकिन क्योंकि ये UPSC का एग्जाम है इसलिए बहुत ही कॉन्फिडेंस से ये कहना कि मेरा ये पेपर एग्जैक्टली क्लियर हो रहा थोड़ा सा बेवकूफ़ी हो जाता है। मुझे याद है कि मैं इस क्वेश्चन में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मेरे पाँच मिनट लग गए थे और जब मैंने ये ऑप्शन 200 जब मैंने टिक किया था तब मैं बिल्कुल भी मुझे भरोसा नहीं था कि एग्जैक्टली इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो 200 ही है। लेकिन जब मैंने अपने आंसर्स को मैच किए तो मुझे मालूम पड़ा कि ये 200 ही राइट आंसर है। तो कहीं ना कहीं ये देखने के बाद और ये सुनने के बाद मुझे काफ़ी अच्छा फील हुआ। और साथ में ऑलमोस्ट इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैंने भी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट पाँच मिनट का मुझे वक्त लग गया था और उसके बाद भी मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाया था। लेकिन जब मैं सेंटर से बाहर निकला तो मुझे मालूम पड़ा इसको सॉल्व करने का एक बहुत ही आसान तरीका था, वो था one into two into three into four. लेकिन होता है ये सारे जो मिस्टेक्स है या तो ये सारे जो एरर होते हैं वो सभी के साथ होते हैं। तो इन अ वे अगर मैं कहना चाहूँ तो जिस तरीके से लोग ये कहते हैं कि CSAT सिर्फ एक क्वालिफाइंग पेपर है और इसे क्वालिफाई किया जा सकता है बहुत ही आसानी से, तो मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस और ऑब्जर्वेशन है वो ये कहता है कि कहीं से भी आप CSAT को कमज़ोर ना समझें और अगर आपको सीरियसली CSAT क्वालिफाई करना है तो आपको एग्जैक्टली उतने ही एफर्ट्स डालने पड़ेंगे जितना आप जीएस Paper-1 के लिए डालते हैं। और उसके बाद रियल टाइम सिचुएशन में किसी भी चीज़ को ऑपरेट करना एक लिमिटेड टाइम में वो एक अलग एक्सपीरियंस होता है और उसी क्वेश्चन पेपर को बाद में देखना एक अलग एक्सपीरियंस होता है। I hope you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.